नमस्कार सभी को। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सुदामा चरित जो है, वो नरोत्तम दास जी द्वारा रचित है। तो आइए आज हम इसके शब्दार्थ पढ़ेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सुदामा चरित जो है, वो ब्रज भाषा यानी एक बोली, ब्रज बोली में लिखा गया है। तो इसमें कुछ शब्द जो हैं वो आपको ऐसे लगते हैं कि जैसे उनकी वर्तनी अशुद्ध है, लेकिन वो ब्रज भाषा में होने के कारण इस तरह से लिखे गए हैं। जैसे कि शीश, देखो आप इसको शीश, हिंदी में शीश बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे शीस, यहाँ पे शीस दिख रहा है आपको, तो ये वही वाला शीश है यानी सिर, इसका मतलब होता है सिर। पगा, पगा का मतलब होता है पगड़ी, जो आप सिर पर पगड़ी पहनते हैं उस पगड़ी को बोला जाता है पगा। झंगा, झंगा का मतलब होता है कुर्ता, यानी ढीला कुर्ता या कुर्ता जो आप ऊपर पहनते हैं। दुपट्टी, दुपट्टी का मतलब है दुपट्टा, अंगोछा या गमछा, जो हम चुन्नी की तरह पहनते हैं, दुपट्टे की तरह पहनते हैं। उपानह, उपानह का मतलब है पैरों में पहनने वाला यानी जूता। द्विज, द्विज तो आप सभी जानते हैं, ब्राह्मण को कहते हैं। जैसे कि सुदामा एक ब्राह्मण थे, भिक्षा मांग के ही अपना काम चलाते थे। चकिसो, चकिसो का अर्थ है चकित होना। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वसुधा। वसुधा का मतलब होता है पृथ्वी। ये कहीं कहीं आपको वसुधा मिलती है, लेकिन यहाँ पे ये ब्रज भाषा है। अभिरामा, अभिरामा यानी सुंदर। धाम, धाम तो आप सबको पता है, जहाँ रहने का जो जगह होती है, निवास स्थल, उसे कहते हैं धाम। बिबाइन, बिबाइन मतलब पैरों की जो एड़ियाँ होती हैं आपकी, उसमें जो दरारें पड़ जाती हैं। जब कोई नंगे पैर चले बहुत दूर तक, उसको कांटे लग जाएं और कांटों की वजह से उसके जो पैर हैं वो मतलब उसकी एड़ियाँ पूरी आपकी दरारें पड़ जाएं उसमें, उसको बोलते हैं बिबाइन। कंटक यानी कांटे। इते बोलते हैं ना, इते कहाँ जा रहे हो, इधर, इते कैसे आए, इते यानी इधर या यहाँ, और किते यानी किधर या कहाँ। ये सब ब्रज भाषा है, तो आप ध्यान से इनका मतलब समझिए, क्योंकि सुदामा चरित जो कविता है उसमें बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनका मतलब आपको नहीं पता होगा, तो इसीलिए यहाँ पे शब्द शब्दार्थ जो है वो अलग से लिखने की आवश्यकता पड़ी। दशा, यहाँ पे देखिए दशा हम हिंदी में बोलते हैं दशा, लेकिन ब्रज में बोलते हैं दस्सा।
तो इसका यही मतलब है दशा, हालत या अवस्था। करुणा निधि, करुणा करुणा यानी दया। दया का खजाना यानी दया से भरे हुए कौन है? श्री कृष्ण भगवान को बोला है करुणा निधि। परात परात का मतलब होता है एक बर्तन होता है थाली जैसा जो बहुत गहरा होता है। उसी में श्री कृष्ण जी ने सुदामा जी के चरण धुलाए थे। नैनन यानी आँखों आँखों से जब हम करते हैं। चापी चापी यानी छुपाना। सुदामा जी ने क्या छुपाया था? उनसे चावल छुपाए थे श्री कृष्ण जी से। जब आप कविता पढ़ेंगे, कविता के लिए भी मैं एक, मैंने एक वीडियो बनाया है, आप उसमें कविता बहुत ही इंटरेस्टिंग कविता है, आप उसे अच्छे से समझें। गुरु मातु गुरु मातु का मतलब है गुरु माता। प्रवीण, देखिए यहाँ ब्रजभाषा में ये ड़ को ना लिखते हैं, प्रवीण, जबकि उसका हिंदी में हम बोलते हैं प्रवीण या कुशल होना। सुधा सुधा यानी अमृत। पाछली पाछली यानी पिछला या पहले का। जब हम पहले की बात करते हैं तो उसको हम कहते हैं पाछली, ठीक है, पहले का। तंदुल तंदुल यानी चावल। पुलकिनी पुलकिनी यानी पुलकित होना, प्रसन्न होना, खुश होना। अब हम पढ़ेंगे आगे के। पठवनी पठवनी यानी पठाना, किसी को भेजना या विदा करना। मार्ग, देखिए यहाँ ब्रजभाषा में मार्ग को मार्ग लिखा है, तो मार्ग यानी मार्ग या रास्ता ही होता है। तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ये ब्रज भाषा है। बिलोकिवे बिलोकिवे मतलब देखना या चितवन। जो देखने का हमारा जो एक्शन होता है, कार्य होता है, चितवन, उसी को बोलते हैं विलोकिवे। मझायो यानी मझ यानी बीच में। छानी छानी जो है वो झोपड़ी को कहा गया है। जो आप झोपड़ी बनाते हैं उस झोपड़ी को ही छानी बोला है। घास फूस की छाजन यानी झोपड़ी, ठीक है, तो यहाँ झोपड़ी है। कंचन, कंचन यानी सोना। पनही, यहाँ पे फिर से एक वो शब्द आया है पनही, और ऊपर भी आया था उपानह, दोनों का मतलब जूता ही है यहाँ पर। ठाड़े, ठाड़े रहियो बोलते हैं ना, यानी खड़े रहना, ठाड़े यानी खड़े। महावत, महावत यानी हाथी वाला। आपने देखा होगा राजा महाराजाओं के यहाँ पहले हाथी होते थे, और हाथी को संभालने वाला यानी जो हाथी को लेकर चलता है, उसको देखता है, मतलब उस सारे एक्शंस वही करवाता है, उसे बोलते हैं महावत, ठीक है। और इंस्ट्रक्शन भी हाथियों को देता है। जुरतो, जुरतो यानी जुड़ना, या किसी चीज़ को इकट्ठा करना। कोदो यानी अनाज। तो ये सारे शब्दार्थ जो हैं वो आप अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि ये ब्रज भाषा के हैं, इसलिए आप इनको ध्यान देंगे, ठीक है।